इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Tarset H40 बटा 12 टेबलेट में दो दवाएं मौजूद हैं जो high blood pressure को नियंतरित करने में मदद करती है आमतोर पर इसका इस्तिमाल तब किया जाता है जब अकेले एक दवा blood pressure को प्रभावी धंक से नियंतरित ना कर पा रही हो Blood pressure को कम करने से भविश्य में hot attack या stroke होने के आपके जोखिम को कम करने में मदद मिलती है आप tarzate 40 बटा 12 टेबलेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं डोज आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें जब तक आपका डॉक्टर आपको रुखने के लिए न कहें तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है इसमें diuretic यानि की water pill होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है इसलिए सोने की चार घंड पहले इस दवा को लेने से बचना बहतर रहता है अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं तब भी नियमित रूप से इस दवा का इस्तिमाल करें आमतोर पर high blood pressure में लक्षन नहीं होते हैं और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका hot attack या stroke का जोखिम बढ़ सकता है सबसे सामान इस side effect चक कर आना है अन्य side effect में थकान, मिचली आना, डायरिया, यानि की dust, flu जैसे, लक्षन, सांस की तकलीफ और heartbeat में परिवर्टन शामिल है बार-बार पेशा बाना इस दवा का side effect नहीं है यही इस दवा का उद्देश है क्योंकि बार-बारे होने वाला urination आपके blood pressure को नियंतरित करने में मदद करता है आपको अन्य side effect का अनुभव हो सकता है, लेकिन अधिकतर दूरलब हैं आप अपनी दवाओं के साथ आने वाले leaflet को ज़रूर पढ़ें और अगर आप side effect से परेशान है या उनमें सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं आपकी खुराक को adjust करना या किसी अन्य दवा को try करना संभव हो सकता है डॉक्टर की सलाह के बिना है potassium supplement या salt substitute का इस्तेमाल न करें गर भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा को लेने का सुझाव नहीं दिया जाता है अगर आपको kidney या liver की बीमारी, hot में समस्या या मधुमे है तो आपको इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछना चाहिए शराब पीना आपके blood pressure को कम कर सकता है और इससे side effect हो सकते है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद